दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए पहले हम एनालिसिस कर लेते हैं पास्ट ट्रेड का और देखते हैं आज का जो स्टॉक था intraday का, उसने कैसा परफॉर्म किया। दोस्तों, आज का स्टॉक कॉनकोर था, आपको इसे बाय करना था छः सौ इक्यानवे पर और शॉर्ट सेल करना था छः सौ इक्यासी पर। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था छः सौ बयासी पर और उसके बाद नीचे गिरना शुरू हुआ और इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल के टारगेट को बहुत ही अच्छे से अचीव किया जो 677 का था। इस तरीके से यह ट्रेड बहुत ही अच्छी साबित हुई। उम्मीद है कि आप सभी ने इसमें प्रॉफिट बुक किया होगा। चलिए अब देख लेते हैं कि कल के लिए यानी 1 सितंबर के लिए कौन सा स्टॉक है जिसमें हम intraday की ट्रेड करने वाले हैं। दोस्तों, इस स्टॉक के नाम है भारती एयरटेल। इस स्टॉक में पिछले दिनों काफ़ी अच्छा ऊपर की तरफ उछाल देखने को मिला है न्यूज़ की वजह से। रेजिंग फंड हो रहा है इस, उसमें भारती एयरटेल जो है फंड रेज कर रहा है, इस बात की न्यूज़ आई थी, उस वजह से इसमें काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिला। लेकिन अब ये रेजिस्टेंस जोन में आ गया है। आज इस स्टॉक ने रेजिस्टेंस लेते हुए दिखाई दिया है यहाँ पर। तो अगर यह स्टॉक कल अपने इस रेजिस्टेंस जोन को क्रॉस करता है तो ऊपर की तरफ आपको अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा, नहीं तो ये यहाँ से नीचे गिरकर लौटेगा, तो आप शॉर्ट सेल करके अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। दोस्तों, भारती एयरटेल को आप बाय करेंगे छः सौ बहत्तर पर और पहला टारगेट 675, दूसरा टारगेट 680। लेकिन अगर यही गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं छः सौ तिरसठ पर। पहला टारगेट छः सौ उनसठ, दूसरा टारगेट छः सौ चौवन। दोस्तों, एक बार फिर से सुन लीजिए, आप इसे बाय करेंगे छः सौ बहत्तर पर, टारगेट 675, दूसरा टारगेट 680। शॉर्ट सेल करेंगे छः सौ तिरसठ पर, पहला टारगेट छः सौ उनसठ, दूसरा टारगेट छः सौ चौवन। आप कभी भी दोस्तों ट्रेड डालिए, रूल्स को ज़रूर फॉलो करिए। मैं अपने सभी वीडियोस में बताता हूं और मैं खुद वही रूल्स फॉलो करता हूं। आपको रूल नंबर वन फॉलो करना है, स्टॉप लॉस। अगर आप ट्रेड डालते समय स्टॉप लॉस नहीं लगा पा रहे हैं तो ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाने के बाद, यानी कि बाय करने के बाद या शॉर्ट सेल करने के बाद आप उसमें स्टॉप लॉस लगा दीजिए। और जैसे कि टारगेट वन आपका अचीव हो गया है तो उसके बाद आप टारगेट वन को स्टॉप लॉस में लगा दीजिए कि आपका टारगेट वन अगर अचीव होने के बाद आप वेट करना चाहते हैं टारगेट टू को, तो टारगेट वन को आप स्टॉप लॉस में लगा दीजिए, तो आपका टारगेट वन तक का प्रॉफिट हमेशा ही फिक्स रहेगा, फिर वो उसको आपसे कोई नहीं ले सकता। तो स्टॉप लॉस ज़रूर लगाइए। अगर आपको जितना भी अच्छा चार्ट दिखाई दे रहा हो, चाहे जितनी अच्छी वॉल्यूम आ गई हो ब्रेकआउट में, लेकिन स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहिए, बढ़ाते रहिए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड मत रखिए, क्योंकि सेकंड भर, मिनटों भर में स्टॉक एकदम से नीचे गिर सकता है, आपको टाइम भी नहीं मिलेगा उस टाइम एग्जिट होने के लिए। तो पहले से स्टॉप लॉस लगा के रखिए और अगर आपका प्रॉफिट बढ़ता जाता है तो आप उसको ट्रेल करते रहिए, ये कर सकते हैं आप। तो number one stop loss, number two stop loss trail करते रहिए, number three minimum profit book करके। आप कभी भी अपने दिमाग में ये मत रखिए कि 2000 निकालना है, 4000 निकालना है, 5000 निकालना है। जितना मिल रहा है उतना मार्केट से लेके बाहर निकलिए। मेरा यही रूल है, 400 मिले 400 लेकर बाहर निकलिए, 500 मिले 500 लेकर बाहर निकलिए, 1000 मिले 1000 लेके बाहर निकलिए। लॉस में नहीं जाना है। मिनिमम प्रॉफिट सबसे पहले, और मिनिमम प्रॉफिट बुक करने का सबसे अच्छा तरीका है स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस लगा के रखेंगे तो मिनिमम प्रॉफिट जरूर ही बुक हो जाएगा किसी भी कीमत पर। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। डेली intraday की ट्रेड के लिए और स्टॉक्स टिप्स के लिए मैं लॉन्ग टर्म के स्टॉक्स भी बताता हूं, तो अगर आपने अभी तक लॉन्ग टर्म के स्टॉक्स के वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको भी देख लें। और अगर आपने अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो भारत के सबसे अच्छे डिस्काउंट ब्रोकर के पास अपना डीमैट अकाउंट खुलवाने के लिए, यानी zerodha में अपना डीमैट अकाउंट खुलवाने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है मैंने, आप वहां से क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स का अकाउंट खुलवा सकते हैं वहां पर क्लिक करके। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी आप सभी से इसी समय पर। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।